India Speaks Daily को सब्सक्राइब करें, उसके बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ यदि आपको इसकी पत्रकारिता पसंद हो। धन्यवाद।
P Chidambaram P Chidambaram का आज भी जो है जमानत याचिका खारिज हो गई है। और जमानत याचिका स्पेशल कोर्ट ने आज खारिज कर दिया खारिज कर दिया उनको स्पेशल कोर्ट ने, और 11 दिसंबर तक न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। तो चिदम्बरम के वकील कपिल सिब्बल कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है जैसे हम रंगा बिल्ला हैं। तो तुम रंगा बिल्ला से भी खराब हो। रंगा बिल्ला ने जो जितना बड़ा क्राइम किया उतना ही बड़ा क्राइम तुम्हारा है। और सबसे बड़ी बात कि हाई कोर्ट ने जो किस आधार पर इनको, जिसकी वजह से स्पेशल कोर्ट ने आज इनकी जमानत खारिज की, कि चिदम्बरम सबूतों से छेड़छाड़ कर सकते हैं, हाई कोर्ट ने इस ग्राउंड पे इनको खारिज किया हुआ है। और ये देश से भाग निकलने की फिराक में है, देश से भाग निकलने की फिराक में है। तो चिदम्बरम के वकील कपिल सिब्बल ने आज कहा है कि हाई कोर्ट ने सबूतों से छेड़छाड़ और मेरे भाग निकलने निकलने के डर से मेरी जमानत याचिका खारिज की है, तो ऐसे तो मुझे कभी भी जमानत नहीं मिलेगी, नहीं मिलना चाहिए। और गुप्त खानदान की बात देखिए कि तिहाड़ जेल में जाकर राहुल और प्रियंका चिदम्बरम से मिले हैं। आप ये सोचिए कि चिदम्बरम से मिलने मनमोहन सिंह जा चुके, चिदम्बरम से मिलने सोनिया गई, अहमद पटेल गए, राहुल गई, प्रियंका गई, क्या बात क्या है? और किसी से मिलने तो ये नहीं चाहते। आखिर बात क्या है कि चिदम्बरम से मिलने के लिए पूरी गांधी फैमिली गई हुई है। इसका मतलब चिदम्बरम गांधी फैमिली को साफ ब्लैकमेल कर रहा है कि वो कोई राज उगल देगा, क्योंकि काले धंधे अकेले तो किए नहीं जाते। ईमानदारी से जीवन अकेले जिया जा सकता है, लेकिन काले साम्राज्य में तो बहुत सारे पार्टनर्स होने चाहिए। और यही वजह है कि गांधी परिवार बार बार चिदम्बरम के पास तिहाड़ जेल में जा रहा है, शायद गुहार लगा रहा है। और राहुल और priyanka gandhi का गाड़ी में बैठी तस्वीर भी आई है कि ये लोग गए, प्रियंका वड्रा और राहुल गांधी चिदम्बरम से तिहाड़ जेल में जाकर मिले हैं। और क्या गुप्त बातचीत इन लोगों के बीच हुई है, कहीं ना कहीं ये है तो निजी बातचीत, लेकिन अब इसको मॉनिटर किया जाना चाहिए सरकार के द्वारा। फिर निजता को उल्लंघन आएगा, कोर्ट में जाएंगे, आते रहें। कुछ तो वजह है जिसकी वजह से पूरा गांधी परिवार तिहाड़ जेल की परिक्रमा लगा रहा है। आज तक गांधी परिवार तिहाड़ जेल तो किसी से मिलने नहीं गया, फिर ये तिहारी चिदम्बरम से मिलने के लिए पूरा गांधी परिवार बार बार क्यों जा रहा है?
आपको बता दूं कि चिदंबरम पर आईएनएक्स मीडिया घोटाले में मुख्य भूमिका निभाने का, की पर्सन होने का आरोप है उन पर, और ईडी और सीबीआई अलग-अलग मामलों में उनके खिलाफ जांच कर रहा है। 22 अक्टूबर को जो है सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें एक मामले में जमानत दी थी, लेकिन अभी भी वो जेल में है क्योंकि ईडी ने उसके बाद उनको गिरफ्तार कर लिया था और वो जब तक ईडी के मामले में उनको जमानत नहीं मिलती वो नहीं बाहर आ पाएंगे। और आज उनकी जमानत अर्जी खारिज हो गई है। 21 अगस्त से ही चिदंबरम तिहाड़ जेल में है। लेकिन हमको सबसे बड़ी बात लग रही है कि आखिर ये गांधी परिवार बार बार चिदंबरम के चक्कर क्यों काट रहा है। इसका मतलब जो नब्बे के दशक से, नब्बे के दशक से याद रखिएगा, जो काले धन का कारोबार चल रहा है उसमें एक बड़े किंगपिन की भूमिका में ये आरोप है कि P Chidambaram है। वो रिश्वत मनी को कहीं पार्क करना हो, काले धन को सफेद करना हो, और बड़ी उनकी करीब उनके बेटे के 22 से 24 विदेशी अकाउंट मिले हैं। और जब हाईकोर्ट ने जमानत खारिज की इस आधार पर कि आदमी विदेश भाग सकता है, यानी संग, कितना संज्ञेय अपराध है ये, और उस संज्ञेय अपराध में कहीं ना कहीं गांधी परिवार की संलिप्तता है, क्योंकि जब इन महोदय को वित्त मंत्री नहीं बनाया था तो इन्होंने तो प्रणब दा की जासूसी करवा दी थी। आप लोगों को याद होगा प्रणब मुखर्जी की जासूसी पूरे बग लगवा दिए थे। तो ये आदमी अगर जांच हो तो ये आदमी 90 के दशक से 2014 तक, 13-14 तक जितने काले कारनामे हुए हैं देश में, उसके पीछे का किंगपिन ये साबित होगा। और ये अकेले नहीं है, गांधी परिवार बार बार तिहाड़ के दर पे माथा रगड़ रहा है। इसका मतलब गांधी परिवार से जुड़े बड़े राज को चिदंबरम ने अपने सीने में दफन कर रखा है, वरना ऐसा नहीं हो सकता था गांधी परिवार किसी से मिलने जाए। आपको याद होगा कि अगस्ता वेस्टलैंड में जब क्रिश्चियन मिशेल यहां आया था तो गांधी परिवार ने अपने वकील क्रिश्चियन मिशेल के लिए करके दिए थे, मिलने तो नहीं गए थे, लेकिन कांग्रेस के वकील क्रिश्चियन मिशेल के लिए करके दिए थे। एक वो काला साम्राज्य था और एक इसमें तो डायरेक्ट तिहाड़ जेल के दर पे अपना माथा रगड़ रहे हैं। इसका मतलब खेल बड़ा है और इसीलिए ये कोर्ट जानती है, तभी इसको जमानत नहीं मिल पा रही है।